हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक STORY सुनाने जा रहा हूँ जो एक MOTIVATIONAL STORY है। एक बहुत ही बड़ा SAROVAR था। वो SAROVAR जो था वो CHAMATKARI SAROVAR था, लेकिन उस CHAMATKARI SAROVAR तक आज तक कोई पहुँच नहीं सका था। जो भी वहाँ जाता था वो रास्ते में जंगल में उसे गुजरना पड़ता था, लेकिन जंगल के जो जानवर थे उस उन्हें पकड़कर खा जाते थे और वहाँ तक आज तक कोई भी पहुँच नहीं सका था। लेकिन एक बहुत ही प्रतापी जो साधु थे वो उन्होंने एक बार चलना शुरू किया और वो SAROVAR तक पहुँच गए। और जैसे ही उन्होंने SAROVAR में डुबकी लगाई तो वो यंग होके निकले। तो ये जो दृश्य था, पास में एक पेड़ पर बैठे बंदर और बंदरिया भी देख रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि हम इस SAROVAR के पास रहते हैं और आज तक हमें यही नहीं पता कि ये CHAMATKARI SAROVAR है। तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम भी इसमें एक एक डुबकी लगा लें। तो पहले बंदर ने डुबकी लगाई और वो एक बहुत ही यंग व्यक्ति, बहुत ही सुंदर व्यक्ति बन के निकला और उसके बाद बंदरिया ने उसमें डुबकी लगाई तो वो भी बहुत ही सुंदर स्त्री बनकर निकली। और अब बंदर ने जब डुबकी लगाई तो उसे लालच आ गया। तो बंदर ने सोचा क्यों ना हम एक और डुबकी लगाएँ जिससे हम भी देवता बनकर निकलें। तो बंदरिया ने उसे कहा, जो कि अब स्त्री बन चुकी थी, कि हमें ज़्यादा लालच नहीं करना चाहिए, हमने एक बार डुबकी लगा ली और अब हम मानव योनि प्राप्त कर चुके हैं, तो अब हमें अच्छे से जीना चाहिए। लेकिन जो बंदर था उसे लालच आ गया, उसने कहा नहीं, मैं एक और डुबकी लगाता हूँ जिससे मैं देवता बन जाऊँगा। तो बंदर ने उस स्त्री की बात ना सुनते हुए एक और डुबकी लगाई और वो वापस से बंदर बन गया। और वो स्त्री जो थी वो वहीं पर रहने लगी और कुछ दिनों बाद एक राजा ने उसे देखा और राजा ने उसके साथ विवाह कर लिया और वो स्त्री जो है रानी बन गई और वो बंदर वहीं का वहीं रह गया। कुछ दिनों बाद उस एक मदारी ने उस बंदर को पकड़ लिया और उसे उसी राजा के दरबार में ले गया जहाँ पर वो बंदरिया जो थी अब रानी बन चुकी थी। तो वहाँ पर बंदर को अपना खेल दिखाना पड़ा और जो वो बंदरिया थी वो रानी बन चुकी थी। और रानी ने जो बंदर से मुलाकात की और उसे बोला कि कभी भी हमें जो लाइफ में मिलता है उसका हमेशा शुक्रगुजार करना चाहिए और ज़्यादा लालच नहीं करना चाहिए कि अति हर चीज़ की बुरी होती है। तुम्हें भी एक मौका मिला था एक अच्छा सुंदर इंसान बनने का, लेकिन तुमने वो अति के कारण गवा दिया। तो हमेशा ये याद रखो, कभी भी ज़्यादा लालच नहीं करना चाहिए और जो हमें भगवान ने दिया है उसमें हमें संतुष्ट रहना चाहिए। हमें मेहनत ज़रूर करनी चाहिए और अच्छा बनने के लिए, लेकिन लालच नहीं करना चाहिए। इस KAHANI को और लोगों से शेयर करें। Thank you so much.